Hello friends, my soul purpose my soul mission में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये सुबह के अभी छः बज रहे हैं और मुझे आप में से कलेक्टिव की बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना, हिला देने वाली एनर्जी रिसीव हो रही है। जितना ये डबल मून था, राइट, उतना ही ज़्यादा बहुतों को हिला दिया है इसने। मुझे कुछ ऐसी एनर्जी आप में से आ रही है, उन उनको हिलाया है जो शायद थोड़े से मजबूत हो गए थे, उनको हिलाया है जिसने शायद इनर वर्क में थोड़ी कमी ला दी थी, यहाँ तक कि उन रिश्तों को भी हिलाया है जो आ, एक पार्शल यूनियन या मिनी यूनियन में थे। ठीक है, कल दोपहर से ये बहुत ही ज़्यादा हैवी एनर्जी का फ्लो हुआ। शाम आते आते आप लोग डिसबैलेंस हो गए और जिसका असर, उस डिसबैलेंस होने का असर मैं अभी आप लोगों का अभी तक भी पिक कर रही हूँ। शायद किसी की ज़िंदगी में बवाल हुआ है। आपने बहुत ज़्यादा बैलेंस रखने की कोशिश करी, बट जो अंदर सप्रेस था वो चीज़ें बाहर हो हो के निकल रही थी। सब कुछ समझते हुए, सब कुछ जानते हुए बैलेंस रहना है, न्यूट्रल रहना है, लेकिन जो चीज़ हील होनी है वो होनी है, वो बाहर आनी है। चाहे कितना भी आप जानते हो कि हमें बैलेंस रहना है, न्यूट्रल में रहना है। बहुत लोगों के विश्वास डगमगाए कि वो इस जर्नी में है या स्पिरिचुअल जर्नी में है। बहुत लोगों के स्पिरिट गाइड्स भी बोल रहे हैं <laughs> एनर्जी का प्रूफ। बहुत लोगों के विश्वास डगमगा रहे हैं कि ये ही ट्विन है या नहीं है। बहुत लोग जो फर्म थे कि मैं अब बैलेंस हो चुकी हूँ, वो भी डिसबैलेंस हो गए। जो इनर वर्क अच्छे से कर रहे थे वो भी डिसबैलेंस हो गए। बहुतों को फ़र्क नहीं भी पड़ा, लेकिन कुछ कलेक्टिव में जिनकी एनर्जी को मैं राइट now pick कर रही हूँ, वो मेरी आवाज़ से आप समझ सकते हो।
दर्द हो रहा है, हार्ट स्पेस में दर्द हो रहा है। ये दर्द इस बवाल के शुरू होने से पहले ही शुरू हो गया था, जैसे कुछ होने वाला है, जैसे कुछ होने वाला है। ये दर्द हार्ट स्पेस में पहले ही चालू हो गया था और जब वो वक्त आया तो आप कंट्रोल नहीं कर पाए या आपको कंट्रोल नहीं करने दिया गया। वो बवाल होना था या वो, या हो सकता है बवाल नहीं भी हुआ, बट आप अपने अंदर ही Negativity से ऑपरेट कर रहे हैं, करने लगे। आप अपने ही अंदर क्वेश्चन करने लगे कि मैं तो अपने पर्सन को क्लेम करती हूँ, लेकिन वो तो वैसा दिख ही नहीं रहा है, वो तो अलग है, वो तो समझ ही नहीं रहा है इस कनेक्शन को, वो तो रिकॉग्नाइज कर ही नहीं रहा है इस कनेक्शन को, वो तो कंसिडर कर ही नहीं रहा है। मैं कब तक वेट करूँगी, कब तक मैं इंतज़ार करूँगी? सब चीज़ें मैंने पहले ही बताई थी कि इसके आगे आने वाले टाइम पे सब चीज़ पॉजिटिव ही होना है। फिर भी आप लोगों से कंट्रोल रहते नहीं बना। मैं उनकी बात कर रही हूँ जिनकी मैं एनर्जी पिक कर रही हूँ। फिर भी आप क्वेश्चन करने लगे या आपने इंटेंसिटी दे दी अपने पर्सन को, या आपने उनसे उम्मीद कर ली कि फिर से वो बबल फेज वाला टाइम आ जाए, फिर से वो चाहत जागने लगी, आप बैलेंस हो गए थे, आप नॉर्मल हो गए थे। फिर से होते होते इस सुपर मून में वो चाहत आपकी और जाग गई और जिसने आपको सिर्फ डिसबैलेंस कर दिया। अगर मैं इस एनर्जी के को का जस्ट बताऊं कि exactly what's happening with you, आप डिसबैलेंस हो गए, it's okay. ये सुपर मून आया, आप डिसबैलेंस हो गए, gradually you will be balance, don't worry. बस मैं ये वीडियो इसीलिए बना रही हूँ कि परेशान नहीं होना है आपको। I usually come as a channeling just for warning and to give support, and this is my support message. It's okay अगर आप डिसबैलेंस हो गए, soon everything will be fine and completely fine.
आगे सब कुछ ठीक हो जाएगा। Everything will be managed as it is, everything will be manifested, right? But you must not stop doing inner work. Yes, आपको क्या करना है? आपको अपना रिलेशन अपने ट्विन के साथ अभी फ्रेंडली ही रखना है। अगर आपकी बातचीत हो रही है, इंटेंसिटी एंड एक्सपेक्टेशंस मत रखिए अभी। It is too early that you are expecting a bubble face, similar bubble face, because अभी वो कंप्लीटली अवेकन नहीं हुए हैं, वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पर खरे नहीं उतरेंगे, और क्योंकि वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पे खरे नहीं उतर रहे हैं तो आपको पेन हो रहा है, आपको दर्द हो रहा है। You are not keeping patience. Patience रखिए, ठीक है, अपना ध्यान रखिए। God bless you.